भाइयों और बहनों, क्या आपके शरीर पर भी इस जगह तिल है? यदि हाँ तो ये वीडियो पूरा ज़रूर सुनिएगा, तभी आपके समझ में आ पाएगा कि कौन सी जगह तिल होने से क्या नुकसान है और क्या फ़ायदे हैं, या यूँ कह सकते हैं कौन सी जगह तिल होने से अच्छा रहता है और कौन सी जगह तिल होने से अच्छा नहीं रहता है। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। सामुद्रिक शास्त्र में लिखा गया है कि सबसे छोटी अनामिका अंगुली पर तिल यशस्वी और धन संपन्न होने को बताता है, लेकिन ऐसे व्यक्ति के जीवन में हमेशा परेशानी और अशांति बनी रहती है। इसके साथ ही लिखा गया है कि अनामिका अंगुली पर जातक की अनामिका अंगुली पर तिल होता है तो ये जान सकते हैं कि ये कभी भी धन और यश की कमी नहीं रहने देता है। इसके साथ ही ठोड़ी पर तिल होने से व्यक्ति के पास आय के साधन हमेशा उपस्थित रहते हैं, इसलिए उसे कभी पैसे की कमी का सामना नहीं करना पड़ता। इसके साथ ही ये बताया गया है कि नाक की दाईं ओर यानी राइट साइड तिल होना व्यक्ति को कम मेहनत करने पर ज़्यादा फायदा पहुंचाता है और ऐसे लोग भाग्यशाली लोगों की गिनती में आते हैं। इसके साथ भौहों के बीच में, ठीक बीच में तिल होना ये बताता है कि वह व्यक्ति बहुत ही सुखी रहता है, उसका दाम्पत्य जीवन बहुत सुखी रहता है और उसे धन संबंधी परेशानियों का भी सामना नहीं करना पड़ता है। इसके साथ तर्जनी अंगुली पर यदि किसी के तिल होता है तो उसे कभी भी धन की कमी का सामना नहीं करना पड़ता, लेकिन वह शत्रुओं से या यूँ कह सकते हैं शत्रुओं की परेशानियों से घिरा हुआ रहता है। इसके साथ ही बताया गया है कि पैर के अंगूठे पर तिल का होना ये दर्शाता है कि व्यक्ति की सामाजिक प्रतिष्ठा प्रतिष्ठा कभी कम नहीं होगी और साथ ही यह बात भी, इस बात का भी सूचक है कि संबंधित व्यक्ति के पास पर्याप्त धन संपत्ति जरूर रहती है। इसके साथ साथ ये भी बताया गया है कि पीठ पर तिल होना ये बताता है कि संबंधित व्यक्ति काफ़ी रोमांटिक है। इसके अलावा यह बात भी, इस बात की भी पुष्टि करता है कि जातक कभी आर्थिक समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ता, नहीं करता है। किसी के पेट पर तिल है तो समुद्र शास्त्र के अनुसार पेट पर तिल होना व्यक्ति के पेटू होने की बात कहता है, जो कि शुभ नहीं है। लेकिन अगर यही तिल आपकी नाभि के ऊपर या नाभि से सटा हुआ है तो ऐसे व्यक्ति को कभी धन की कमी नहीं मानी जाती। ये थी जानकारी आज की।
तिलों के बारे में आशा है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी है तो हमारी चैनल dosathitv को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन को दबा दीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और इन वीडियोस में हमने वो जानकारियाँ देते हैं जो जानकारियाँ आप बहुत ही पैसा खर्च करके लोगों से प्राप्त करते हैं। और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ये सारी बातें समुद्र शास्त्र के अनुसार बताई गई हैं। आप इन्हें माने या न माने, आप अपने स्वयं पर निर्णय लें। नमस्कार, धन्यवाद। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।